कानपुर के ग्रीन पार्क में 25 नवंबर यानी कल से होने वाले भारत बनाम New Zealand cricket test match की तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी हैं और जिसका जायजा लगातार कानपुर मंडलायुक्त डॉक्टर राजशेखर ले रहे हैं। डॉक्टर राजशेखर कानपुर में होने वाले क्रिकेट मैच को यादगार बनाना चाहते हैं और हर एक उस यादगार पहलू व क्रिकेट के गौरवशाली इतिहास को जो क्रिकेट मैच से जुड़ा है, उसे आम जनमानस तक पहुंचाने के लिए अभी काम कर रहे हैं। और क्रिकेट से जुड़ी जानकारी आज की पीढ़ी, आने वाली पीढ़ी को हो सके, इस पर विशेष ध्यान भी दे रहे हैं। बता दें कि कानपुर का ग्रीन पार्क स्टेडियम अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के क्षेत्र में प्रसिद्ध है। क्रिकेट के मैदान में इसका गौरवशाली इतिहास 70 साल से अधिक पुराना है। यूपी और भारत में क्रिकेट के गौरवशाली इतिहास को दिखाने और खेल गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए कानपुर स्मार्ट सिटी ने ग्रीन पार्क कानपुर में विजिटर गैलरी की परियोजना शुरू की है। विजिटर्स गैलरी के पहले चरण में डिस्प्ले सेक्शन है और ऑडियो विजुअल सेक्शन को अंतिम रूप दिया जा रहा है। विजिटर गैलरी में एक बनाने के लिए यूपीसीए और बीसीसीआई के समर्थन से कानपुर स्मार्ट सिटी लिमिटेड और यूपी के खेल विभाग द्वारा यादगार क्रिकेट उपकरण और संबंधित आइटम जैसे फोटो, नए पेपर कटिंग, ट्रॉफी और शील्ड आदि एकत्र हो चुके हैं।
ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए देखते रहिए news plus. News plus 24 x 7 channel को सब्सक्राइब करें, अपडेट के लिए बेल आइकन को दबाएं।